नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने PRS helpline YouTube channel में। दोस्तों, अगर आपके पास किसी भी प्रकार के प्राचीन काल से जुड़े कोई भी नोट या फिर दोस्तों कोई भी सिक्के पड़े हैं जिन्हें आप लोग घर पर बैठे बैठे बेचना चाहते हैं, तो आज आप लोगों ने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, आप लोगों को यहाँ पर एक मोरो वाली नोट दिखाई दे रही है जिसके बदले आपको चार लाख रुपए मिलेंगे। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो श्री माता वैष्णो देवी जी वाला सिक्का देख रहे हैं, इन एक सिक्के को बेचकर आप लोग बदले में दो लाख रुपए ले सकते हैं। यहाँ पर आप लोग जो ये बायर देख रहे हैं ये रियल बायर हैं और यहाँ पर आप लोगों को contact number भी दे दिए, लेकिन कॉन्टैक्ट करने से पहले आप लोग अपना ये वीडियो पूरा जरूर देखें। ऐसी इन नोटों और सिक्कों में क्या खास बात छिपी है जिसके कारण आप लोगों को इन नोटों और सिक्कों के बदले लाखों रुपए मिलने वाले हैं। सिर्फ पाँच या फिर दस रुपए के जो सिक्के या फिर नोटें हैं वो भी आपकी एक एक लाख रुपए में बिकने वाली है। और कुछ ऐसी नोटें हैं जो रेयर ज्यादा होती हैं तो उनको दस लाख रुपए में भी ये बायर खरीदते हैं। दोस्तों ये बायर आपसे नोट और सिक्के खरीद कर आगे क्या करते हैं, मैं आपको बता दूं कि जैसे ही आप लोगों से ये लोग नोट और सिक्के खरीदते हैं उसके बाद में ये जो नोट और सिक्के हैं वो आगे बड़े बड़े एग्जीबिशन शो होते हैं वहां पर जाकर बेच देते हैं और वहां पर उन लोगों को एक नोट के बदले पचास हजार यानी एक नोट के पीछे पचास हजार या फिर साठ हजार रुपये का मुनाफा मिलता है। इसीलिए ये लोग घर पर बैठे बैठे ही सारे नोट और सिक्के बेचते हैं और आप लोगों से खरीदते हैं। अगर आप भी घर पर बैठे बैठे अपने सारे रेयर नोट और रेयर सिक्के बेचना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। इस वीडियो में आपको जानकारी दी जाएगी कि कौन कौन से नोट और सिक्के रेयर है। जैसे यहाँ पर आप लोग जो मोरो वाला नोट देख रहे हैं और ये माता वैष्णो देवी जी वाला सिक्का देख रहे हैं, देखने में तो एकदम साधारण सिक्का दिख रहा है, जिसके बदले आप लोग ये जानते होंगे कि सिर्फ पांच रुपये या फिर जो दस रुपये का नोट है तो दस रुपये। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, वास्तविक कीमत आप लोगों को बहुत ही ज्यादा मिलेगी। जैसे ये जो मोरो वाला नोट देख रहे हैं इसके बदले चार लाख, माता वैष्णो देवी वाले के बदले दो लाख, इसके बदले भी आप लोगों को हाई प्राइस मिलेगी। और इसके अलावा जैसे इसके अलावा जैसे पाँच रुपए का Tractor Note हो गया, दो रुपए की रेयर नोट, या फिर दोस्तों दो रुपए की जो रोबोट वाली नोट होती है वो नोट है, ऐसी बहुत सारी ऐसी रेयर नोट हैं जिसके बदले आपको हाई प्राइस मिलेगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, कौन से नोट और सिक्के आपको कैसे बेचने हैं, साथ ही इन बायर से कॉन्टेक्ट करके क्या बातचीत करनी है इसकी जानकारी मैं आपको दे देता हूँ। लेकिन दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप भी हमारे PRS Helpline YouTube channel पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को आप लोग यहां से सब्सक्राइब जरूर कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर एक बेल का आइकन दिखाई देता होगा, इसे प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन जरूर कर लें। साथ ही अगर आप भी अपने पुराने नोट और सिक्के घर पर बैठे बैठे बेचकर बदले में लाखों रुपए लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप लोग यहाँ से एक लाइक जरूर कर दें।
लाइक करने के बाद में दोस्तों आपको इस वीडियो को थोड़ा ऊपर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद में यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आपको एक कमेंट बॉक्स ओपन करने का एरो मिलेगा। यहाँ पर क्लिक करके आपको कमेंट बॉक्स ओपन कर देना है। कमेंट में आपको ये बताना है कि आप लोग ये वीडियो कौन से राज्य से देख रहे हैं, चाहे आप लोग भारत के किसी भी राज्य या फिर किसी भी शहर से वीडियो देख रहे हैं, आपके राज्य का नाम जरूर बता दें। इसके अलावा दोस्तों आपके पास कौन कौन से पुराने नोट और सिक्के पड़े हैं उसकी भी जानकारी आप हमें कमेंट में जरूर दें। इसके बाद दोस्तों आप लोग इस वीडियो को लगातार देखते रहिए, कौन से नोट और सिक्के रह रहे इसकी जानकारी मैं आपको आगे देने जा रहा हूँ। अब दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को इन श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड वाले सिक्के के बारे में बता देता हूँ। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, आप लोगों को यहाँ पर एक माता वैष्णो देवी जी वाला पाँच रुपए का सिक्का दिखाई दे रहा है और इन सिक्के के ऊपर यहाँ पर आपको वैष्णो देवी जी का फोटो भी यहाँ पर बनाया हुआ नजर आएगा। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड आप लोगों को यहाँ पर ऊपर हिंदी में लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। साथ ही यहाँ पर आप लोग नीचे देख सकते हैं श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड इंग्लिश में भी आपको लिखा हुआ दिखाई देता होगा। लेकिन दोस्तों अगर आपके पास ऐसा कोई भी माता वैष्णो देवी जी वाला सिक्का पड़ा है तो इन सिक्के को आप घर पर बैठे बैठे तीस हजार रुपए में बेच सकते हैं। और इसके अलावा एक ऐसी खास बात छिपी है, अगर आपके पास ऐसा सिक्का मिलता है तो उसके बदले आप लोग पांच लाख रुपए भी ले सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर ये जो पांच रुपए का सिक्का है, ये अकेला सिक्का आपको यहाँ पर तीस हजार रुपये दिला सकता है। तो तीस हजार रुपये आपको क्यों दिलाएगा, साथ ही पांच लाख क्यों दिलाएगा, इसकी जानकारी मैं आपको देने जा रहा हूँ। जैसे यहाँ पर आप लोग जो सिक्का देख रहे हैं श्री माता वैष्णो देवी जी वाला, इन सिक्के के यहाँ पर जो देवी लिखा हुआ है, देवी का जो पहला अक्षर डी है, डी के जस्ट नीचे आप लोगों को एक इस प्रकार की डिजाइन बनी हुई दिखाई देती होगी, जो दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार की आकृति की है। अगर आपके पास आयताकार मिंट मार्क वाला कोई भी सिक्का, यानी दोस्तों इस प्रकार की कोई भी डिजाइन मिलती है तो उसे आयताकार मिंट मार्क आप लोग कह सकते हैं। अगर आपके पास आयताकार मिंट मार्क वाला कोई भी सिक्का पड़ा है, चाहे यहाँ पर माता वैष्णो देवी जी वाला हो या फिर पांच रुपए का कोई भी सिक्का हो, दो रुपए का सिक्का हो, एक रुपए का सिक्का हो, लेकिन उसके ऊपर अगर आप लोगों को इस प्रकार का कोई भी मिंट मार्क मिल जाता है तो दोस्तों आप लोग ऐसे सिक्के को घर पर बैठे बैठे ही बेचकर आसानी से तीस हजार रुपये ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों साथ ही एक और खास बात मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, अगर आपके पास वैसा सिक्का मिल जाता है तो उसके बदले भी आप लोग काफी हाई प्राइस ले सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप लोगों को जो आयताकार मिंट मार्क मिल रहा है, आयताकार मिंट मार्क की जगह अगर आप लोगों को स्टार मिंट मार्क कहीं पर भी मिल जाता है तो ऐसे सिक्कों के बदले आप लोग काफी ज्यादा प्राइस भी ले सकते हैं। तो दोस्तों स्टार मिंट मार्क ऐसा होता है, अगर आपके पास कोई भी इस प्रकार के आइकन वाला या फिर इस प्रकार के मिंट मार्क वाला कोई भी सिक्का मिल जाता है, यानी यहाँ पर आप लोग जो आयताकार मिंट मार्क देख रहे हैं इसी की जगह ये स्टार मिंट मार्क होता है। हमारे पास स्टार मिंट मार्क वाला सिक्का मौजूद नहीं है, इसलिए मैं आप लोगों को उदाहरण देकर बता देता हूं। अगर यहाँ पर आयताकार मिंट मार्क की जगह अगर आप लोगों को स्टार मिंट मार्क कहीं पर भी मिल जाता है, किसी भी सिक्के के ऊपर मिल जाता है, तो ऐसे सिक्कों के बदले आप लोग पांच लाख रुपए ले सकते हैं, चाहे कोई भी सिक्का हो।
एक रुपये का सिक्का हो, दो रुपये का हो, पाँच रुपये का, दस रुपये का, या फिर पच्चीस पैसे का, तीस पैसे का, कोई भी सिक्का हो, लेकिन इस प्रकार का मिंट मार्क मिलता है जो स्टार मिंट मार्क वाला, तो उसके बदले आप लोग को पाँच लाख रुपये आसानी से ले सकते हैं। तो अगर आपके पास भी कोई भी सिक्का है तो सबसे पहले कमेंट में हमें ज़रूर बता दें। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अगला जो सिक्का है वो है एक रुपए का गेहूं की बालियों वाला सिक्का, जिसकी प्राइस आप लोगों को सेवेंटी फाइव थाउजेंड यानी पचहत्तर हजार रुपये मिलने वाली है। दोस्तों पचहत्तर हजार रुपये आप लोगों को इस एक सिक्के के बदले क्यों मिलेंगे? जैसे यहाँ पर आप लोग जो सिक्का देख रहे हैं इसके आप लोगों को चारों ओर आयताकार मिंट मार्क की डिजाइन मिल रही है। दोस्तों आयताकार मिंट मार्क वाली कोई डिजाइन भी अगर आप लोगों के सिक्कों के चारों ओर मिलती है तो ऐसे सिक्कों के दाम काफी बढ़ जाते हैं। यानी यहाँ पर ये सिर्फ एक रुपए का सिक्का है, लेकिन आप लोगों को यहाँ पर पचहत्तर हजार गुणे प्राइस मिल रही है। यानी दोस्तों एक सिक्के के बदले आपको पचहत्तर हजार रुपये मिलने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आपके पास भी ऐसा कोई भी यहाँ पर सिक्का पड़ा है एक रुपये वाला जो यहाँ पर इस प्रकार की मिंट मार्क का है, तो दोस्तों सबसे पहले कमेंट में आप लोग हमें जरूर बता दें। यहाँ पर दोस्तों बिल्कुल आसान है बेचने का तरीका, मैं आपको बायर के नंबर दे चुका हूँ, लेकिन फिर भी आप लोग एक बार इस वीडियो में दी गई जानकारी जरूर जान लें। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहीं पर आपको स्टार मिंट मार्क मिल रहा है, नहीं बल्कि यहाँ पर आपको आयताकार मिंट मार्क मिल रहा है और दोनों साइड आपको गेहूं की बालियां भी मिल रही है। तो फ्रेंड्स अगर आपके पास भी ऐसा एक रुपये का कोई भी सिक्का पड़ा है तो आप लोगों से हम पचहत्तर हज़ार रुपये में ये सिक्का खरीदने वाले हैं, लेकिन इसकी जो इस प्रकार की साइड वाली कटिंग है, कटिंग के जस्ट अंदर आप लोगों को इस प्रकार की मिंट मार्क की जो लाइन है वो दिखती यहाँ पर ज़रूरी होनी चाहिए। तो अगर आपके पास सेम सिक्का है तो कमेंट करके हमें बता सकते हैं। अब दोस्तों अगर आपके पास कोई भी पाँच रुपए की Tractor Note, पचास रुपए की अस्सी नोट या फिर सौ रुपए की इस प्रकार की कोई भी नोट है और आप लोग बेचना चाहते हैं दस लाख की प्राइस में, तो आगे ये वीडियो देखते रहिए। जैसे दोस्तों अगर आपके पास कोई भी नोट हो, नोट के सबसे पहले आप लोगों को इस सीरियल नंबर के ऊपर ध्यान देना है। जैसे यहाँ पर आप लोग जो ये नोट देख रहे हैं इसके ऊपर भी आपको सीरियल नंबर लिखे हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर आप लोग पहले वाले जो तीन अंक है इसको तो छोड़ ही दीजिए, इससे आपका कोई लेना देना नहीं है। लेकिन पीछे यहाँ पर आप लोगों को जो छह अक्षरों में सीरियल नंबर लिखे हुए मिलते हैं, जैसे यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, आप लोगों को यहाँ पर जो पीछे वाले सीरियल नंबर दिखाई दे रहे हैं इसमें कहीं पर भी सात सौ छियासी लिखा हुआ दिखाई दे या फिर वन टू थ्री लिखा हुआ दिखाई दे, या फिर इसके अलावा अगर आप लोगों को अंग्रेजी वर्णमाला का कोई भी कैपिटल अक्षर जैसे कि जे पी इस प्रकार के कोई भी यहाँ पर अक्षर पिछले वाले यहाँ पर छह अंकों में दिखाई दे तो दोस्तों आप लोग ऐसे नोट को पांच लाख से लेकर दस लाख रुपए की कीमत में बेच सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप लोगों के सामने जो पचास रुपए का नोट है ये आप लोग पाँच लाख रुपए में बेच सकते हैं, लेकिन इसके लिए जे सीरीज या फिर दोस्तों सात सौ छियासी वन टू थ्री या फिर जीरो जीरो सीरियल नंबर होने चाहिए। तो दोस्तों अगर आपके पास ऐसे कोई भी नोट या फिर पच्चीस पैसे का गेंडे वाला सिक्का है तो आप लोग गेंडे वाले सिक्के के बदले भी काफ़ी हाई प्राइस ले सकते हैं।
जैसे यहाँ पर आप लोग जो सिक्का देख रहे हैं, इसमें यहाँ पर जो आपको तिथि मिलती है, तिथि के जस्ट नीचे आपको एक छोटा सा मिंट मार्क मिलता है। इस प्रकार का मिंट मार्क वाला अगर आपके पास कोई भी सिक्का पड़ा है तो दोस्तों आप लोग इस सिक्के को घर पर बैठे बैठे ही बेच सकते हैं और पच्चीस हज़ार रुपये प्राइस ले सकते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं गेंडे वाला सिक्का और इस सिक्के के बारे में मैंने आपको बता दिया है। और इसके अलावा यहाँ पर आप लोग जो पाँच रुपए का सिक्का देख रहे हैं, इस सिक्के की प्राइस आपको मिलने वाली है पंद्रह हज़ार रुपये। दोस्तों सिर्फ पाँच रुपए का सिक्का है, लेकिन पंद्रह हज़ार रुपये आपको प्राइस मिलेगी, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को जो यहाँ पर एक मिंट मार्क या फिर डिजाइन दिखाई दे रही है, इस प्रकार की डिजाइन वाला अगर आपके पास कोई भी सिक्का है तो उसके बदले आप लोग पंद्रह हज़ार रुपये आसानी से ले सकते हैं। अब दोस्तों आपको ये नोट और सिक्के जो मैंने आपको इस वीडियो में बताए वो आपको कैसे बेचने हैं। बेचने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आप लोग ये वीडियो कौन से राज्य से देख रहे हैं, सबसे पहले अपने राज्य का नाम हमें कमेंट में जरूर बता दें। राज्य का नाम बताने के बाद में दोस्तों जो वीडियो में बताएं, इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी नोट या फिर कोई भी सिक्के पड़े जिन्हें बेचना चाहते हैं तो दोस्तों उस सिक्के का नाम आप हमें कमेंट में बता दें। साथ ही दोस्तों आप लोग इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। उसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर आप लोगों को जो contact number शो हो रहे हैं, इस नंबर पर आपको कांटेक्ट करना है। कांटेक्ट करते ही आप लोगों के सारे नोट और सिक्के घर बैठे बिक जाएंगे और जो बाकी जानकारी है वो भी आप लोग बाहर लोगों से ले सकते हैं।